कुल हिंदी में जहां कल चर्चा कर रहेतां से ओर थोड़ी आगे चर्चाज करते हैं तो तो कल मानव चेतना के बारे में हम आने इन तीनों को सही वरियता से हम अपने जीने में पूरा कर पाएं, तब हम जाकर मानोचेतना में जी रहे हैं। समझ का मतलब है कि स्वयम से लेकर संपूर्ण अस्तित्यु की व्यावस्था की हमें समझ हो जाएं। समझ का मतलब माना मानो समझ में सही भाव हमारे में समझ हो जाएं। वैसा हम निर्वाह कर पाएं। और योदि सुवधा की बात करें तो सुवधा की सिमित निश्चित आवसक्ता को हम पहचान पाएं। और प्रकृति के साथ पूरक विधी से उसको हम पूरा कर पाएं। और इस वरीता को देखते हैं, तो समझ पहली वरीता दिखती हैं, सम्मंध दूसरी वरीता दिखती हैं, और सुविधा तीसरी वरीता दिखती हैं। अगर हम इसको ठीक ठीक ऐसा पूरा कर पाते हैं तो हम मानौश यतना में जी रहें एसा न कर पाने में समानेता यह होता है कि सुविधा को हम पहली वरीता देते हैं और सुखी होने में लग जाते हैं सुख की आवशक्ता निरंतर है, सुख निरंतर चाहते हैं, सुविधा जो भी हमारे पास होती है, वो सीमित होती है, सामवाइक होती है, तो जैसे ही सीमित सामवाइक सुविधा से निरंतर सुखी होने जाते हैं, तो ऐसा लगता है कि ये पूरा निपढ़ा, तो सुविधा की सीमा हमारी बढ़ती जाती है उसके आउशक्ता कि पहचान हमारी निश्यत नहीं हो पाती है और पिर हम सुविधा संग्रह में लग जाते हैं और ये जो जीने का क्रम बन जाता है इस तो जीव जितना का जीव के लिए तो फिर भी पूरा पड़ सकता है मानों के लिए पूरा संपुर्णता में अपने जीने के कारक्रम को देख पाएं ऐसा हमारा जीना संशीष हो पाएं ऐसे संक्रवन का कि जीव चितना से मानों चितना में संक्रवन हो जाएं और इसमें शुच्छा संसकार की भूमी का है और यही करने योग काम है सही समझ के साथ जब हम संबंद क पहचान ठीक से करते हैं, प्रकृति के साथ निर्वार ठीक से करते हैं, उससे उभय सम्रिद्धी होती है, यानि हमारे अंदर भी सम्रिद्धी का भाव होता है, और इस प्रकृति भी समवर्धित होती है, सनरक्षित होती है, इसका सदुपयोग ठीक से हो पाता है, और यदि ह कि हुपमें जीने में पर सुख को सविशीत कर लें और ये हरे के असाथ सफुशित कर लें इस ते और हम देखनेяс precum कि हमारी हमारी जाना यह हमारी मूल चाहना है तो कल हम उने एक assignment लिया था, इस assignment का सार ये था कि अभी हम इस बात को देखें कि हम अपने जीने में समझ को यानि right understanding को first priority दे पा रहे हैं या नहीं, उसको हम वरीता ठीक से दे पा रहे हैं कि नहीं, तो विचार में तो हम अपील करता है, क्या जीने में भी हम उसको पहली वरी इंटा का समय अपने साथ लगाएं और इन चीजों को observe करें, जो assignment दिये जा रहे हैं, तो बहुत ही उपयोगी रहेगा, तो शुच्छा संसकार की भूमिका है, वो इस संक्रमन को फिनिशित करने के क्रम में है, कि जहां हम भूलवश सिर्फ सुवधा, संग्रा, सुवधा के पादन, सुवधा के संदक्षन के बारे में सोच रहे हैं, उससे shift हो कर हम इस संपूर्ता के अर्थ में सोचना सुरू करें, संपूर्ता के अर्थ में जीना सुरू करें, और ऐसा कारक्रम यदि बच्च्पन से बच्चों के लिए हम बना पाते हैं, तो बच्चों का जीने म पूरा संक्रमन दिखाई देगा, एक सभ्हेतागत शिफ्ट दिखाई देगा, एक संस्कृती में परिवर्तन दिखाई देगा, अगर हम भारत की इतिहास को ही देखें, आज से 200-300 चाल पहले तो हमारे जीने में सुवधा केंदर में नहीं था, परन्तु इंडस्ट्रियल की सुरू होने के बाद, जैसे सुवधाएं बढ़ी, उसके बाद देष्ट में पहले ये केंदर में आया, जब हमारे उपर पश्चिम से आलो का शासन हुआ, तो हमारे देश में भी ये केंदर में आ गया, अन्य था, ना तो हम इतनी सुवधाँ को पादन करते थे, ना इनको संग्रा और भोग की प्रविती थोड़ी कम ही थी, इतनी ज़्यादा नहीं थी, जैसे अभी बन देए, तो थोड़ा ध्यान देने की बात है, ध्यान देंगे, वापस इसको रिकवर कर लेंगे, कम से कम एक जो संस्कृती है, उसमें परिवर्तन तो हो सकता है, हम सब के जीन देखें, तो अगर आप के बाद जयता देशों में का भाव कि देशों का बहुत हो गया था, तो सीधाओं को लेकर काफी बात हुई, भोजन की प्रहिं की कमी कं देशों में बहुत जयादा हमारे देश में थी, तो भोजन की कमी के बात हो रही थी, कपड़ा मकानंसे सब को तो अगर हम थोड़ा सा भी इसको शिच्छा में विधिवात धंग से ले जाएं और कि हमारे देश की पुरानी संस्कृती भी ऐसी रही है तो इस पे शिफ्टेना कोई बहुत मुश्क्री काम नहीं है तो शिच्छा संस्कार में ये बात मुल्रूप से आज जाए कि शिच्छा संस्कार के मुख्य भूमी का तो ये संक्रवन है तो अभी हमारी पढ़ाई लिखाई है वो सिर्फ सुवधा के इंद्रित हो गई है जो हमारे जीने के लिए पूरी नहीं पढ़ती हैं हम मानों का भी शोफन करते हैं और वो एक असहाज इस्थिती बन जाती है अब ये भी बात होन लगी इस तरह से जीने का हमारा क्रम बन गया है क्या दर्ती आज से 50 साल बात जीनी यो गिरहेगी इसको लेकर पशनक्रा खड़े हो गए तो ऐसे में ना तो हमें समझ पे ध चुछी रहते हैं परिष़ान रहते हैं दुसरें को भी दुखी करते रहते हैं और उसका ही समय दजित्ता का भावरा करता है और इसलिए होता है कि अपने आप में घ्रमित हैं डेलुड़ेट अनुदे मतले तॐ अब बहुत सारे मानिताये हैं विद्धा को लेकर संविधमा को लेकर, सब्सक्राइएенно की देखेञा है, तो यसा लगता है, कि दूसरे से मिलने वाला भाव, यह स्टरी से मिलने वाली संवेदमा ही मुक्कि शुरोत हैकी तो इतने में ही जब कल्पपाशिलता चल रही होती है, इसको भ्रामित सेल्फ का इससे शुफ्ट होकर यदि संपूर्था पर ध्यान चला जाए तो तुसको त्रू सेल्फ पहेंगे जागरत सेल्फ पहेंगे कि नहीं तो हम सबका जो बेसिक एस्पूरेशन है वो तो यही है कि कॉंटिनुटी हो हैपिनेस की प्रस्पारिटी की और उसके लिए तीनों को पूरा करने की जुरत है स्वय में सही समझ, संबंद में सही भाव, सिमीत, सामवित, सुविध्धा की आश्यत्या की पहचान और प्रकृति के साथ पूरक्ता को ध्यान में रखें इसको पूरा करना यह ट्रांस्वर्मेशन डिजारेबल है कि नहीं यह हम अपने आपके देखनें इसे एक और बात जुड़ी हुई है कि अगर मुझे अपने विक्तिकाश जीवन में अपने विकास को मापना हो, कि 70 साल, 80 साल लगाकर यह हम सब के लिए मैं कह रहा हूँ, हमने कितना विकास किया, तो हम कैसे नापेंगे, कैसे मापेंगे, कैसे तै करेंगे, तो कई बार हम को लगता है कि ठीक है, पहले हमारे पास इतनी सुधा थी, आज इतनी सुधा होगी, पहले हम उस पद पे काम कर रहे थे, अब इस पद पे काम करने लगे, पहले हम छोटे से कस्बे में रहते थे, अब बड़े शहर में आ गए, पहले हम हमारे जीने का रंग रंग ऐसा था, इसा हो गया हुआज उपण जब कास को आपने जाते हैं इसको थोड़ा देख ले कई बार हमारी कल्गना शीलता है कि अपने विकास को आंकलन करना हो तो यह देखें गें कि इन तीनों में कितने पूरेपड है अगर सुविधा की कमी थी तो हमने उपोरा कर लिया अची बात ह किटना ठीक से निर्वाह कर पारें तो मुझे Oswem में अगर विकास को देखना हो तो क्या यही मापदंद होगा अपने लाइफ में प्रोग्रेस को देखना हो तो क्या यही मापदंद होगा या कोई दूसरा होगा परन्तु व calm is neon बिकास को देख सbalance को देखते हैं तो प्रगति को देखते हैं कि क्या लगते हैं सब्धा समद्वक्त पूरे पड़े किस से हमारा विकाफत है होगा या जो मैंने कुछ दारन लिये उससे हमारा विकाफत है होगा इसको चैट बॉक्स में रिस्पॉंड कर सकते हैं यह सब कुछ ऐसे मुद्धे हैं जिस पर हम अपनी गहरी-गहरी माननेताओं का ठीच से आंक रहन कर पाते हैं कि एक परस्नल लेवल पर भी हम देखें कि मेरे विकास का मापदन यही है या कुछ अन्यथा है इसो रिफ्लेक्ट करेंगे तो इसे बहुत सारी परते खुलेंगी कि कई ब entwickeln तो इस छोटे से दाएरे में नहीं है पहले कि शहर में रठे थे आप की शहरमें आगे पहले क्या सुधाया परूक करते थे आप क्या सुधायां प्रोग कर रहे हैं इन सब चीजों को देखें तो भी आगे हम आगे विकास करना है और हमने अपने बच्चों का ज तो महानगर में या दिदेश में चला जाए और हमारे वीजन बन जाता है फिर उसके साथ समंधों की समस्यां बनी रती हैं समझ प्रियर्टिव बनती नहीं है और हम वैसा भोग भी रह होते हैं और हमें समस्या मूलता कहां यह दिखाई भी नहीं देती और हम जो चोटे-मोट इन्टरक्शन को समस्यां माने रते हैं उसमें अभी हमने विकास के मापदंद को किस रूप में प्लेस किया है विकास को भी इसी रूप में देखते हैं यःस अनेधा देखते हैं इसको मुल्यांकन करना है, इसको लिखना है, तो हमने अभी तक पास में जो प्रयास किया है, उसका भी आकलन करें, भवी सिखी जी ओजनाय बना रहे हैं, उसका भी आकलन करें.